आयशा जी हमारे साथ जुड़ी हैं, जरा आयशा जी से सुन लेते हैं कि उनका क्या कहना है, कौन है मोमिना या क्या है। जी आयशा जी।
मैं बोलना चाहती हूँ ये जो बोल रहे हो ना कि ऐसे कातिल करता है ये तो एक्चुअल में नहीं मतलब कुरान पे तो नहीं बोला ना अल्लाह ने जे जाके ऐसे मारो या फिर जिहाद करो।
जी बोला, आपके नबी ने बोला, आपके नबी ने बोला, मन बद्दल दीनहु फ़क़तुलू, क्या मतलब है इसका?
नहीं बोला। वो तो एक्चुअली बोलता है कि ऐसे मतलब मुझे जितना पता है कि अच्छे आओ मतलब अच्छे जगह पे आओ।
लेकिन सिस्टर सिस्टर मैंने ये नहीं पूछा आपको कितना पता है। मन बद्दल दीनहु फ़क़तुलू के बारे में आपने सुना है कभी? अरबी आती है आपको?
हाँ समझ नहीं आता।
समझ नहीं आता। अ, नमाज़ पढ़ती हैं?
कभी कभी
अलम शरीफ सुनाएँ।
हाँ क्या?
अलम शरीफ सुनाएँ।
मतलब मतलब
सूरह फातिहा सुनाएँ।
अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्ताईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन।
परफेक्ट। आप मुझे बता सकती हैं कि इसका मतलब क्या है? कभी पढ़ा है इसका मतलब?
नहीं।
क्यों?
मतलब वैसे नहीं पढ़ा मतलब इतना ज्यादा मतलब इत, इतना भी परफेक्ट मोमिन नहीं हूँ ये नहीं बोल सकते हम।
नहीं, नहीं, परफेक्ट मोमिन की बात नहीं कर रहे। आप नमाज़ अगर पढ़ती हैं, सिर्फ़ फ़र्ज़ पढ़ती हैं, तो दिन में 17 मर्तबा ये आयतें आप ये वाली आयतें पढ़ती हैं आप, ये सूरत यानी कि ये वाली आयतें। अगर आप दिन दिन में 17 मर्तबा एक चीज़ रिपीट कर रही हैं, फिर भी आपको उसका मतलब नहीं पता कि आप क्या पढ़ रही हैं, तो क्या फ़ायदा है ऐसा रिपीट करने का?
ये तो कोई फायदा नहीं है ये तो पता है।
तो फिर आप क्यों ऐसा कर रही हैं?
एक्चुअली तो मैं नहीं कर रही।
आप खुद ही तो कह रही हैं आप नमाज़ पढ़ती हैं। नमाज़ अ, मोहम्मद साहब की हदीस है कि एक मुसलमान में और एक नॉन मुस्लिम में जो फ़र्क है
मैंने बोला कभी कभी पढ़ती हूँ पर उसको बोला है मतलब समझ के मतलब समझ के बोलना चाहिए मतलब समझना चाहिए ना।
हाँ जी, एक डिफरेंस जो है वो मुसलमान में और नॉन मुस्लिम में वो नमाज़ का है।
आ, बस नमाज का नहीं ट्रस्ट का है।
किसका है?
ट्रस्ट।
ट्रस्ट का नहीं है, नमाज़ का है। सही मुस्लिम हदीस नंबर बाई ए ए 82 एक
हदीस तो बनाया जाता है ना।
तो कुरान भी तो बनाया जाता है ना बहन।
कुरान तो एक्चुअल है ना।
कुरान एक्चुअल नहीं है ना। ये देखें, सही मुस्लिम की हदीस है verily between a man polytheism and unbelief is the negligence of prayer.
मतलब Quran नहीं चेंज कर सकते।
जी?
कुरान नहीं चेंज कर सकते बट वो हदीस चेंज कर सकता है।
कुरा
आई-
कुरान भी चेंज हुआ है, अगर मैं साबित कर दूँ इस्लाम छोड़ेंगे अभी के अभी?
कुरान चेंज हुआ है।
हुआ है ना?
कैसे?
कैसे चेंज हुआ? आपके पास मोहम्मद के ज़माने का लिखा हुआ कुरान है?
हाँ।
दिखाइए प्लीज़।
नहीं मेरा घर पे है मैं यहाँ पे कैसे दिखाऊं?
वो मोहम्मद के लिखे हुए तो नहीं है, वो तो प्रिंटेड कुरान है भाई।
प्रिंटेड है बट वो चेंज हुआ है क्या वहाँ पे जो डॉक्यूमेंट्स है ये सब थोड़ी चेंज होता है।
यही हाँ, तो साबित कैसे करेंगे? साबित कैसे करेंगे?
अगर चेंज होता है तो फिर तो ये अच्छी बात है क्योंकि अगर जो गलत है वो चेंज मतलब आ, लोग खुद का
नहीं, नाइनटीन नाइनटीन 1924 में जो कैननाइज़ किया 1924 में जो कुरान कैननाइज़ किया, आप लोग उसको मान रहे हैं कि मोहम्मद का कुरान है। उसके बाद आपने कहा ये चेंज नहीं होगा।
आपने तो बोल रहे हो आप चेंज हुआ है।
वही तो कह रहा हूँ 1924 तक चेंज हुआ है। 1924 में आपने कैननाइज़ कर लिया, 1924 में, आज से 100 साल पहले कैननाइज़ किया आपने।
मतलब मोहम्मद ने अ, उसने उस टाइम ऐसे खुद से अ, लिखा है वही चेंज हुआ।
पता क्या हो किसी को क्या पता मोहम्मद ने क्या लिखा है, क्या बोला है? मोहम्मद तो वैसे भी अनपढ़ था, पता नहीं है आपको? मोहम्मद ने तो कुछ नहीं लिखा था, मोहम्मद तो अनपढ़ था ना?
नहीं नहीं उन, उनको उनके ज- जरिए तो ये नाजिल हुआ है ना इतनी- ये
नाज़िल किसी ने देखा था फरिश्ते जिब्राइल को?
नहीं वो उसने बस देखा था।
फिर? नहीं तो किसने बताया आपको? मोहम्मद एक बंदे ने बताया ना?
हम्म, किस बारे में किसने बताया?
ओके, अगर एक बंदा एक बंदा एक बंदा आपके सामने खड़ा हो और आपको कहे कि आपने उसका रेप करने की कोशिश की है, दुनिया मान लेगी क्या?
नहीं।
नहीं मानेगी ना, क्यों? क्योंकि एक बंदा खुद ही अपने बारे में बता रहा है, राइट?
हम्म।
इसी तरह मोहम्मद ने खुद ही अपने बारे में बताया, आप क्यों मानते हो?
ट्रस्ट ट्रस्ट है ना।
नहीं, ट्रस्ट कैसे है? क्योंकि आपको बचपन से घसी देखें, बचपन से आपके दिमाग में घसीट-घसीट के ये डाल दिया गया है।
क्या ना मानो कौन सी साइड?
इस वजह से आप मानते हो। लेकिन कभी आपने इस चीज़ के बारे में सोचा है कि एक बंदा है, उसी बंदे ने नहीं सोचा है।
हाँ सोचा है।
अगर आपने सोचा होता
इस बारे में नहीं सोचा और, और दूसरे बारे में सोचा है कि कोई एक बंदा कहीं पे बर्थ होता है उसका आसपास जो सोसाइटी है उससे रिलेटेड ही वो बड़े होते हैं तो उस उसके बाद मतलब उसको जो सीख दिया जाता है तो वही तो वो सीखेगा ना तो अगर उसका फैमिली कोई दूसरे धर्म का है तो इसमें तो उसका गलती नहीं है।
ओके, चलें पहले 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 इस चीज़ को सुन लें। हुँ। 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 बिल्कुल, मैं उस मैंने तब उसकी बात कब की है दूसरे धर्म की? मैं तो आपकी बात कर रहा हूँ अभी। आपको बचपन से सिखाया गया मोहम्मद पे यकीन करो। आप मोहम्मद पे यकीन करती हैं, राइट?
हम्म।
ओके, लेकिन अगर आप इसको लॉजिक से देखो, फ़ितरतन देखो, तो मैंने कहा कि अगर कोई बंदा आपके ऊपर इल्ज़ाम लगाए कि आपने उस उस बंदे के साथ रेप करने की कोशिश की है, तो क्या दुनिया मानेगी? आपने कहा नहीं मानेगी, क्योंकि वो अकेले बंदे ने बोला है। इसी तरह मैं आपसे पूछ रहा हूँ अब, बाकी सब चीज़ें छोड़ दो, जो आपको बचपन से पढ़ाया गया छोड़ दो। एक सिंगल बंदा आपको बोल रहा है कि मेरे पास जिब्राइल आता था, किसी और ने नहीं देखा, आप उसकी बात कैसे मान सकते हो?
क्यों नहीं मान सकते?
जी बिल्कुल इसी तरह जिस तरीके से एक बंदा आपके ऊपर रेप का इल्जाम लगाए तो आप उसकी बात नहीं मानोगे, बिल्कुल उसी तरीके से।
अच्छा।
क्या कोर्ट में एक लड़की जाए और कहे कि इस बंदे ने मुझे रेप किया है, बगैर किसी एविडेंस के, बगैर किसी मेडिकल टेस्ट के, क्या कोर्ट उस बंदे को रेप की सजा देगा?
नहीं।
एग्जैक्टली, बिल्कुल उसी तरीके से सिंगल बंदे की टेस्टिमनी के ऊपर आपने कैसे मान लिया कि उसके पास जिब्राइल आता था? सिंपल सवाल है। फॉरगेट कुरान हदीस सब कुछ छोड़ दो, मैं आपसे एक ह्यूमन टू ह्यूमन बात कर रहा हूँ।
तो फिर आप तो बोल रहे हो कि मोहम्मद, हाँ आप तो बोल रहे हो तो मोहम्मद अनपढ़ है, तो फिर ये सब कैसे नाजिल हुआ अगर नहीं आता तो कोई और।
मोहम्मद ने कुरान के अंदर कोई ऐसी चीज नहीं दी, मोहम्मद ने कुरान के अंदर कोई ऐसी चीज नहीं दी जो पहले से मौजूद ना हो किसी ना किसी फोक टेल के अंदर। मुझे कुरान में कोई ऐसी चीज दिखा दें जो वहां पे उस वक्त में या तो हो नहीं रही थी या किसी ना किसी फोक टेल में मौजूद नहीं थी। साहिल फोक टेल की ट्रांसलेशन करो यार हिंदी में।
मैंने तो सुना था बहुत सारे जो फ्यूचर में होने वाला है वो भी है, मतलब कुरान पे हो, हो रही है।
फ्यूचर में, फ्यूचर में होने वाला आपने कहाँ से पढ़ा?
मैंने सुना है, नहीं पढ़ा।
कहाँ से पढ़ा? कुरान के अंदर तो कोई एक आयत भी नहीं है फ्यूचर में होने वाले के बारे में।
किस्से कहानी एडम, फोक टेल
पढ़ा।
किससे कहानी? Thank you, Thank you.
किस्से कहानी।
किससे कहानी? तो बेसिकली कुरान में कोई ऐसी नई चीज नहीं है। कुरान सिर्फ और सिर्फ या तो किस्से कहानियां बयान करता है या मोहम्मद को डिफेंड करता है, जो मोहम्मद की गलत हरकतें हैं उनको डिफेंड करता है, मोहम्मद को सेक्सुअल प्रेफरेंस दिलवाता है, और कोई चीज नहीं है नहीं कुरान के अंदर। किस्से कहानियां हैं पुरानी जो पहले से मौजूद थी, या दूसरे रिलीजन से, आतिश परस्त रिलीजन से चार चीजें पकड़ ली, मुशरिकों के रिलीजन से चार चीजें पकड़ ली, क्रिश्चियंस के रिलीजन से चार पर्चे, वो यहूदियों के चार, इन सबको पकड़ा, उनको टेढ़ा मेरा किया, सीधा सीधा भी नहीं लिखा, उनको टेढ़ा मेरा किया, उनमें अपनी मर्जी से एडिशन सब्सट्रैक्शन की और कुरान बना दिया। मोहम्मद ने कोई नई चीज तो दी ही नहीं।
क्या आप बोलना चाहते हो कि कुरान मतलब अ, जिब्राइल के मदद से ऐसे नाजिल नहीं हुआ और वो मतलब चेंज हुआ है बाद में, है ना?
इंसानी किताब आपको वो आयशा जी,
और आ, हाँ,
लाइक।
एडम साहब ये बोलना चाह रहे हैं कि ये इंसानी इंसान की लिखी हुई किताब है। अच्छा एडम, मैं तो आपको ये सजेस्ट करूंगा, ये बहुत भोली है आयशा जी, इनको 3350 बता के, क्योंकि आज के हमारे टॉपिक से मैच भी करता है वो, इनको वो बता के पूछ लो कि एक नबी और रसूल को क्या जरूरत है या अल्लाह को क्या जरूरत है कि एक नबी और रसूल को लड़कियां सप्लाई करे।
हम्म, हाँ चलें, आपने कुरान पढ़ा, हाँ चलें ऐसे देख लेते हैं।
वो बता दो, शायद इनका दिमाग खुल जाए। हाँ।
क्या नबी को, पहले तो सिंपल सी बात आपसे पूछते हैं, क्या नबी को एक्स्ट्रा फीमेल्स देने की जरूरत है किसी भी नबी को?
नहीं।
नहीं। ओके, फिर मेरा सिंपल सवाल आपसे ये है।
मैं तो कुछ और पूछ रही थी ना।
आप भी वहां पे बा, बात आपकी डिफरेंट हो
नहीं वो छोड़ दो अभी इस पे बात करो, हाँ।
नहीं मैं मैं तो यही पूछने आई थी, पहले आप वो क्लियर करो फिर ये पूछना।
जाएगी। क्या पूछने आई थी? क्या पूछने आई थी?
मैं पूछने आई थी क्या ये कुरान पे ये सब मतलब कुरान तो चेंज नहीं होता आपने बोला है है ना? आप मतलब
मैंने बोला कि होता है ना, मैंने बोला है 1924 तक चेंज हुआ। अब वो इतनी इतनी बड़ी
मतलब फिर नहीं हुआ। हम जैसे मानते हैं कि मतलब वो एक्चुअली नबी जो लिखा था उस टाइम के बाद एक बार भी चेंज नहीं हुआ।
ओके चलें, उसका आंसर देता हूं मैं आपको। देखिए मैं आपको आपको आंसर देता हूँ। आप मुझे मोहम्मद के आप मुझे मोहम्मद ओके, वो लोग कहते हैं ना, ठीक है।
It can't be change, मतलब एक बार भी चेंज नहीं हो सकता।
अब आप ऐसा करें, जो लोग ये बहुत बोलते हैं ना आपको, उन्हें कहें मोहम्मद के जमाने का एक कुरान दे दें, ठीक है। अगर आप ले आई तो मैं आपकी बात मान लूंगा, और वो आप चूंकि आपको फिजिकल नहीं देंगे, वो वो आपको बताएंगे फलानी लाइब्रेरी में पड़ा है, ये उसका लिंक है, ठीक है। आपने वो लिंक लेके आना है जिस लाइब्रेरी में पड़ा है। मोहम्मद के जमाने का कुरान हो जाए, या उमर के जमाने का कुरान हो जाए, या उस्मान के जमाने का कुरान हो जाए, या अली के जमाने का कुरान हो जाए, या हसन के जमाने का कुरान हो जाए, या हुसैन के जमाने का कुरान हो जाए, मुझे आप पहले पांच खुलफाए राशिदीन, उसके अलावा अप टू हुसैन, मुझे आप कुरान दिखा दें।
इसका मतलब इसका मतलब आप कहना चाहते हो कि मतलब ये जो कुरान है मतलब उस उसके बाद लोग अपने हिसाब से चेंज कर सकते हैं।
आ, नहीं नहीं, मैं कह रहा हूं कि उसके बाद ही लिखा गया, उससे पहले लिखा ही नहीं गया।
लिखा नहीं गया बट डॉक्यूमेंट चेंज हो सकता है कि नहीं ये बोल रही हूँ।
ऑब्वियसली चेंज हुआ ना, जो आपके पास अर्ली कुरान है।
तो अगर चेंज हुआ है तो फिर अगर वो इंसान तो खुद का मतलब जो सेल्फ मतलब अ, स्वार्थ बोलता है, हाँ स्वार्थ के हिसाब से तो चेंज कर सकता है ना, खुद खुद कर्जी के हिसाब से।
हाँ हाँ, तो इसका मतलब है कुरान वो नहीं है ना जो मोहम्मद ने बोला। मान गई ना आप?
तो खुद कर्जे के साथ अगर चेंज हो सकता है तो फिर वहाँ पे तो बहुत सारे डॉक्यूमेंट तो चेंज हो सकता है जो दूसरे लोग।
किसके साथ चेंज हो सकता है साहिल, किसके साथ चेंज हो सकता है? क्या ट्रांसलेट बोल रही है, क्या लफ्ज बोल रही है?
स्वार्थ मतलब अपने मतलब के हिसाब से।
हाँ हाँ हाँ, ये बोल रही हूँ।
अरे आप ये स्वार्थ बोल रही हो, मैं बोल रहा हूँ कुरान है ही नहीं मोहम्मद वाला, पता नहीं मोहम्मद ने क्या बोला। आप स्वार्थ के साथ चेंज तो डिफरेंट चीज होती है। मैं आपको बोल रहा हूँ कि मोहम्मद, देखो किसी चीज को देखने के लिए कि वो कितना चेंज हुआ है, पहली बात ये होती है कि कोई रिकॉर्डेड ओरिजिनल होगा तो वेरीफाई करोगे ना, राइट?
तो हम्म।
पहले तो मुझे ये बताइए आप कि आप कुरान को मानती हैं कि मोहम्मद की तरफ से आया, राइट?
हम्म, मैं श्योर नहीं हूँ।
श्योर नहीं हो?
<laughs> तो मुसलमान भी क्यों है फिर आप? <laughs>
लाइक ये बताया नहीं जा सकता ना क्योंकि बहुत सालों पुराना बात है।
अच्छा, आयशा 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 वो छोड़ दो क्योंकि आपको इतना इल्म नहीं है कि है क्या नहीं है। आप ये बोलो कि जो खुदा की तरफ
नहीं मैंने ये अ, इस्लाम के बारे में इतना स्टडी नहीं किया।
कोई नहीं कोई नहीं, it's absolutely fine Ayesha ji, it's absolutely fine. आप सिर्फ इतना सोचो कि खुदा की तरफ से जो टीचिंग आती है, वो खराब वाली टीचिंग होगी कि अच्छी वाली टीचिंग होगी?
अच्छे वाले होंगे।
अच्छा।
बेहतरीन।
अच्छा, उसमें ये बताओ कि एक जो सोशल रिफॉर्मर होता है या गाइड होता है, क्या उसको मल्टीपल लड़कियों की ज़रूरत होती है?
नहीं होती, ये गलत तो है।
हाँ, बस, बस, रुक जाओ, रुक जाओ, गलत है ना? अगर ये टीचिंग कुरान में मौजूद है, मतलब वो गलत टीचिंग है, मतलब वो खुदा की तरफ से नहीं हो सकती, इतना मानते हो आप?
हम्म।
ठीक है, एडम अभी बताओ आप ये 33 की 50 अगर बता रहे हो आप तो।
Sahil love you man, thank you. तो फिर ये बताइए कि आपके नबी को अल्लाह ने अनलिमिटेड लड़कियों क्यों दी? सिंपल सी बात है। कुरान में, ये आपके सामने कुरान की आयत है। हिंदी में पढ़ेंगी, उर्दू में पढ़ेंगी या इंग्लिश में पढ़ेंगी?
हिंदी।
हिंदी में पढ़ेंगी। ये आपके सामने है साहिल भाई, हिंदी आप ही पढ़ेंगे, मैं तो पढ़ नहीं सकता।
मैं पढ़ दूँ? हाँ, ये देखिए क्या कहती है, सूरह अहज़ाब है ये, सूरा नंबर 33, उसकी आयत नंबर 50 है। हे नबी, हमने हलाल यानी वैध कर दिया है आपके लिए आपकी पत्नियों को जिन्हें चुका दिया हो आपने उनका विवाह उपहार तथा जो आपके स्वामित्व में हो उसमें से, यानी आपके कब्जे में जो उसमें से जो प्रदान किया है अल्लाह।
ये स्वामित्व क्या है?
स्वामित्व मतलब स्लेव्स, एक तो बीवियां और दूसरा स्लेव्स, बांदी।
बांदियों के साथ आप सेक्स कर सकते हैं बगैर शादी किए, तो अल्लाह मियां ये फरमा रहे हैं यहाँ पे।
हाँ, मतलब आपको दे दिया है एक तो आपकी बीवियां और साथ में लौंडियां, बांदियां, स्लेव्स। उसमें से जो प्रदान किया है अल्लाह ने आपको तथा आपके, अच्छा इसके साथ साथ क्या क्या दिया अल्लाह ने, किस किस के साथ शादी कर सकते हैं? आपके चाचा की पुत्रियों, आपके फूफी की पुत्रियों, आपके मामा की पुत्रियों तथा मौसी की पुत्रियों को जिन्होंने हिजरत की है आपके साथ, तथा किसी भी ईमान वाली नारी को यदि वो स्वयं के दान कर दे नबी के लिए, यानी हाँ, गो अहेड मैडम।
पॉज। हम्म। पॉज। और हर वो मोमिन लड़की, हर वो मुसलमान लड़की जो अपना आप मोहम्मद को तोहफे में दे दे, मोहम्मद उसके साथ सेक्स कर सकता है, तोहफे में, गिफ्ट में, दान में।
गिफ्ट में दे दे, दान में दे दे, गिफ्ट में दे दे।
तो ये मुझे बताइए कि नबी जो है उसको इतना ज्यादा सेक्स करने की जरूरत क्या है, ये बताइए।
ये तो गलत है।
अल्हम्दुलिल्लाह, तो आप इस्लाम से बाहर आ गई बेशक। Thank you so very much.
यही कुरान में है ना आयशा जी, यही हम बताना चाह रहे हैं कि एक गलत टीचिंग
पर मैं तो बोल रही हूँ कुरान चेंज हो सकता है ना।
हाँ ना, तो फिर आप तो भी आप इस्लाम से बाहर आ गए।
तो भी गलत है फिर। खुदा की बात गलत, खुदा की बात चेंज नहीं होना चाहिए आयशा जी। फिर जो चीज खुदा की चेंज हो गई और उसको खुदा की तरफ से बताया जा रहा है, तो इसमें तो और बड़ा प्रॉब्लम हो गया आयशा जी।
देखिए दोनों चीजों में इस्लाम गलत हो गया। अगर तो अल्लाह का कलाम चेंज हो गया तो भी इस्लाम फिर फारिग हो गया, और अगर अल्लाह का कलाम चेंज नहीं हुआ और ये आयत सच्ची है तो भी इस्लाम सच्चा नहीं है। इन दोनों, हाँ, इन दोनों चीजों की बेस के ऊपर इस्लाम तो सच्चा ही नहीं है, तो फिर आप इस्लाम में क्यों है मेरी प्यारी बहन?
गलत टीचिंग।
और ये इस्लाम पे क्या कन्वर्ट कराना मतलब दूसरे धर्म पे क्या मतलब और दूसरे धर्म के अगर किसी लोग अ, नहीं मानते या फिर कुछ बोलते हैं उसको जाके मार देना ये सही है मतलब ये बोला है कहीं पे?
है ना, रसूलुल्लाह ने बोला है।
हाँ ना, आपको दिखाया था ना।
क्या बोला है?
रसूलुल्लाह में बोला ना, लोग तो मानते हैं ना उसको। मन बद्दल दीनहु फ़क़तुलू।
जो अपना धर्म छोड़ दे, इस्लाम को छोड़ दे, उसको कत्ल कर दो।
कुरान में क्या कहते हैं? कुरान में एक बड़ी अच्छी आयत दिखाता हूँ आप। ये देखें, आप मुसलमान हैं और अगर आप कुरान पे यकीन रखती हैं तो आपके हमसाये में अगर कोई हिंदू या क्रिश्चियन या कोई और है तो आपने उसके साथ ऐसे रहना है। लेकिन क्या पढ़ा हुआ साहिल भाई, पढ़िए।
हे ईमान वालो, अपने आसपास के काफिरों से युद्ध करो और चाहिए कि वह तुम में कुटिलता पाएं तथा विश्वास रखो कि अल्लाह आज्ञाकारियों के साथ है।
अब मुझे बताएं कि आप अगर कुरान को बेसिकली भी अमल कर लें, मैं आपको मुश्किल वाली आयत नहीं दे रहा, बिल्कुल आसान वाली दे रहा हूँ,
हदीसों को छोड़ भी दे आप, सिर्फ कुरान की इस आयत पे अमल करें।
तो आप अपने हमसाये में जो हिंदू है या सिख है या ईसाई है, आपने उसके साथ अच्छे तरीके से बोलने का भी नहीं है। उसको देखना है कि आपके अंदर उसको कुटिलता फील हो।
कातिल करो मतलब तो बुराई का कातिल करना होता है ना लाइक
बुराई नहीं है ना, यहाँ पे कत्ल की बात
नहीं,
जो दूसरे है
ही नहीं हो रही ना, कुटिलता की बात हो रही है।
काफिर जो अल्लाह को ना माने।
मतलब जो बुरा है मतलब जो
नहीं, बुरा नहीं है,
नहीं, बुरे की बात नहीं हो रही है।
अच्छे तरीके से नहीं चल रहा है।
आयशा जी आयशा जी आयशा जी सुनो, यहाँ पे बुरा बुरों को कत्ल करने के लिए नहीं बोला है, बल्कि काफिरों को करने के लिए बोला है। काफिर किसको कहते हैं? जो अल्लाह और रसूल को ना माने।
काफिर का मतलब तो ऐसा भी होता है ना वर्ड तो वर्ड भी चेंज हो सकता है।
नहीं, नहीं होता, नहीं होता, पॉज करें, नहीं होता। काफिर लफ्ज जो है अरबी का लफ्ज है जो कुफर से निकला है। कुफर कहते हैं जो अल्लाह उसके रसूल की बातों से इनकारी हो, बस। क्योंकि इस्लाम के अंदर,
मत
हाँ जी, बट
मतलब आप बोलना चाहते हो कि ये जो जिहाद है और ये जो है दूसरों को जाके मार देना का ये कुरान से आया है।
मैं जिहाद की भी बात नहीं कर रहा, बिल्कुल कुरान से आया, लेकिन मैं अभी जिहाद की आपसे बात नहीं कर रहा, क्योंकि आप जिहाद को समझने के लिए बहुत छोटी हैं, बहुत बेबी हैं। मैं अभी जिहाद की बात नहीं कर रहा, ठीक है? जिहाद को आप समझ नहीं सकती हैं अभी, you are too small, too young, आपका ब्रेन इतना छोटा है अभी कि मैं अभी आपको जिहाद समझा नहीं सकता, ना मैं समझाऊंगा। मैं अभी आपको सिर्फ ये बता रहा हूं कि आप अपने मोहल्ले में जिसमें आप रहती हैं, अगर कुरान के मुताबिक चलें तो आप अपने हमसायों के साथ अच्छे तरीके से बातचीत भी नहीं कर सकती अगर वो मुसलमान नहीं है। तो कुरान की आयत कहती है,
पर यहाँ पे तो बोला जाता है कि दूसरे धर्म के सबको मतलब रेस्पेक्ट करो एंड उसके साथ अच्छे से रहो और
वो
हवा में बोला जाता
दूसरों
उनकी
है ना, यहाँ
सबके साथ।
इंसानियत है। जो वो
आपने कभी उनसे पूछा है? आपने कभी उनसे पूछा है कुरान की कौन सी आयत है? हमसे तो आप पूछ रही हैं कुरान की आयत दिखाओ, हम दिखा भी रहे हैं। आपने उनसे पूछा कुरान की कौन सी आयत है?
ये तो बेसिक चीज है ना, ये तो सारी जगह पे सब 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 में बोला जाता है।
नहीं आयशा जी, नहीं सब धर्म में सब धर्म में हो सकती है, इस्लाम में नहीं है। आप आयशा जी, मैं आपको एक चैलेंज देता हूँ, आप पूरा कुरान अगर पढ़ लेंगी, कहीं पे भी लिखा हुआ आपको ये नहीं मिलेगा कि भाई आपके आपके दोस्त, आपके आसपास वाले अगर मुसलमान नहीं है तो आप उनसे मोहब्बत करो। बल्कि कुरान में आपको ये मिलेगा कि अगर आप ईमान के बदले आपके माँ बाप, आपके भाई बहन अगर ईमान के बदले कुफर को तरजीह दे तो उनके साथ आपको अच्छा व्यवहार भी नहीं करना है, या आप आप उनके साथ, एडम वो क्या है आयत में?
ये आ गया आ गया आ गया, लेके आ रहा हूँ। ये लो, पढ़ो।
हाँ हिंदी लाओ उसका। हे नबी कह दो कि यदि तुम्हारे बाप, तुम्हारे पुत्र, तुम्हारे भाई, तुम्हारे पतियों, तुम्हारा परिवार, तुम्हारा धन जो तुमने कमाया है और जिस व्यापार के मंद हो जाने का तुम्हें भय है, तथा वो घर जिनसे मोह रखते हो, तुम तुम्हें अल्लाह तथा उसके रसूल और अल्लाह की राह में जिहाद करने से अधिक प्रिय है, तो प्रतीक्षा करो यहाँ तक कि अल्लाह का निर्णय आ जाए और अल्लाह उल्लंघनकारियों को सुपत नहीं देखता।
इसका मतलब मुझे समझ नहीं आया हिंदी में।
इसका मतलब ये है कि अगर आपके माँ-बाप और आपके बच्चे, आपके भाई, आपके स्पाउस, आपका परिवार, आपका माल, ये सारी चीजें जो है वो आपको अगर अल्लाह के और रसूल की राह में जिहाद करने से अधिक प्रिय है, यानी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अगर फर्स्ट प्रेफरेंस फर्स्ट प्रेफरेंस आप जो है इन चीजों को दे रहे हो, तो अल्लाह कह रहा है कि प्रतीक्षा करो, यानी इंतजार करो यहाँ तक कि अल्लाह का फैसला आ जाए, निर्णय आ जाए, और अल्लाह उल्लंघनकारियों को, जो उसके आदेशों को, जो उसके बातों को इनकार करता है या उसकी खिलाफ वर्जी करता है, तो उसको सपुत सुपत नहीं दिखाता।
रोके। हम्म हम्म। I have no idea what you said, लेकिन मैं अगर उर्दू में बोलूं इसको जरा थोड़ी सी आसान भाषा में बोलूं तो अल्लाह कहता है कि अगर तुम्हारा बाप और माँ भी क्यों ना हो, तुम्हारा बेटा भाई क्यों ना हो, वो भी तुम्हें मेरे साथ जुड़ने से मना कर रहा है ना, तो दफा कर दो उनको, दूर कर दो उनको।
super.
सिंपल सिंपल।
एग्जैक्टली निचोड़ इसका यही है।
तो आप आप कह रही हैं दूसरे धर्मों के नॉर्मल हमसायों के बारे में बात कर रही हैं। मैं यहाँ पे हम बता रहे हैं कि माँ बाप, भाई, बेटा, बहन, उसके साथ भी नहीं आप दोस्ती रख सकते।
माँ बाप की इज्जत नहीं है।
दोस्तों बाकी हमसायों हमसायों की तो बात ही छोड़ देना आप, क्या बच्चों वाली बात कर रही हैं।
इसका मतलब तो ये भी हो सकता है ना ट्रस्ट करने का मतलब उनको ट्रस्ट करो ऐसा उसको
कोई ट्रस्ट
नहीं।
छोड़।
ट्रस्ट की बात नहीं है। जो जो माइका लाल ने ट्रस्ट की ट्रांसलेशन करके दिखाए ना मुझे कहाँ पे ट्रस्ट, यहाँ पे कोई ट्रस्ट की बात नहीं हो रही, कोई ट्रस्ट का लफ्ज नहीं है यहाँ पे। दुनिया का कोई ट्रांसलेटर यहाँ पे ट्रस्ट नहीं डाल सकता, क्योंकि अरबी बहुत क्लियर है। ये देखो, कुल इन काना आबाउकुम अबनाउकुम इख़वानुकुम अज़वाजुकुम तुम वेल
तो अशीरत व अम्वालुन
اقترفتموها.
इक़तरफ़्तुमूहा।
पकड़ लें, वो तुम्हें एक्वायर कर लें, अल्लाह की तरफ जाने से रोक लें, वो लफ्ज़ है, सिंपल। कुछ नहीं है ऐसा यहाँ पे ट्रस्ट ट्रस्ट का, कोई ट्रस्ट ट्रस्ट की बात नहीं हो रही यहाँ।
मतलब जो काफिर है और जो दूसरा धर्म का है जो नहीं मानते उसको मार दो है ना?
कोई औकात नहीं है उनकी।
मार दो कहाँ का है यार? एक सेकंड बहन, बहन सिंपल सी बात सुन, ये मार दो मार दो तुझे किसने सिखाया इतना, ये बता पहले।
छोड़ दो। नहीं सिखाया मैं मैं अ, सुन रही हूँ कि ऐसे बोल रहा है।
तो ये बार तो बार बार तेरा सेंटेंस जो है ना मार दो मार दो पे क्यों आ रहा है, ये बता।
आपने बोला थोड़ा देर पहले कि कातिल कर रहा है तो मतलब अ, जो दूसरे बंदों से बात कर रहे थे तब बोल रहा था।
कहाँ मैंने कहा है? कातिलु फी सबील अल्लाह अरबी का लफ्ज है जिसका मतलब है लड़ाई करना। कुतिल का मतलब होता है कत्ल करना। ये अरबी की गर्दान है, काफ के ऊपर पेश होगा तो, तो वो किल होगा, काफ के ऊपर जबर होगा तो वो लड़ाई होगा। आप क्या क्या करना चाह रही हैं, क्या कहना क्या चाह रही हैं आप?
मैं कहना चाह रही हूँ कि आपने मतलब अ, पहले बोले थे ना कि जो मतलब अ, जो नॉर्मली लोग होता है जो दूसरे धर्म के लोगों के साथ लड़ाई करते हैं और मार देते हैं ऐसे।
अच्छा आयशा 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 इसको आयशा आयशा इसको छोड़ दो, ये शायद तुम्हारे समझ में नहीं आया। आयशा ये बताओ कि क्या तुम किसी की दूसरी, तीसरी या चौथी वाइफ बनना पसंद करोगे?
नहीं।
ओके, कुरान तो कहता है कि शादी
लेकिन आपका कुरान जो है वो अलाउ करता है कि आपका शौहर जो है वो दूसरी, तीसरी, चौथी बीवी कर सकता है। ये देखिए सूरह
और
नहीं नहीं वो जो
निसा की।
परमिशन लेने के बाद ना
नहीं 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 कोई
हाँ?
पास जो है उसके परमिशन लेने के बाद।
कोई परमिशन नहीं है, कोई परमिशन नहीं है।
और
और तुम इनमें से शादी कर लो दो दो तीन तीन या चार चार के साथ। अल्लाह तो एक से शुरू ही नहीं करता, अल्लाह तो एक से शुरू ही नहीं करता, परमिशन कहां
नहीं अगर पास जो है
अच्छा
से आ गई?
पहले जो है उनसे
एडम
अरे आयशा,
परमिशन लेगा।
इसमें दो चीज़ है। एडम एडम एक मिनट एक मिनट आयशा एक मिनट, इसमें दो चीज़ है। मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि क्या आप परमिशन आपके शौहर को कभी देंगी दूसरी बीवी करने के लिए?
नहीं।
बस, thank you.
But
लेकिन भाई बीबी बात सुनो, बात सुनो, बात सुनो बीबी, बात सुनो,
बट उस टाइम जो था ना मतलब उस टाइम पे तो मैंने सुना था कि लड़कियां बहुत ज्यादा थे इसलिए ऐसे मतलब रूल्स हुआ था।
और बीबी बात सुनो, बीबी बात सुनो, अरे अरे छोड़ो इस बात को, गोली मारो गोली मारो गोली मारो। कुरान में क्या लिखा है? तुम इनमें से दो दो तीन तीन या चार चार शादी कर लो, ठीक है? मुझे बताओ अगर तुम दो से इकट्ठी शादी कर रहे हो, क्या परमिशन ली जा सकती है? नहीं। ये जो परमिशन, सुन लो जरा, परमिशन वाली चीज जो है ना, ये सिर्फ इंडो पाक में आई है।
इकट्ठे कैसे?
मैं बताता हूँ कहाँ से आई है। ये आई है इन गधे हिंदुओं से। ये जो हमारे गधे हिंदू है ना, जो तुम लोगों का साथ दे रहे होते हैं, ये उनसे आई है, गधे हैं, ठीक है? इन्होंने इंडिया के अंदर फोकस रखा इस चीज के ऊपर, ठीक है, जिसकी वजह से ये वाली चीज फेमस हुई। इस्लाम में नहीं है कहीं पे। ये गधे हैं जिन्होंने इसको फोकस बनाया। ये अगर मुसलों को उसी तरीके से कुतपुना करने देते इंडिया के अंदर जिस तरीके से हो रहा है इस्लामिक दुनिया के अंदर, तो तुम लोग कभी ये परमिशन परमिशन की रट ना लगाते। ये इंडियन हिंदू कॉन्स्टिट्यूशन है जिसकी वजह से दूसरी शादी पे परमिशन परमिशन की कोई चीज है। गधे हैं इन्होंने डाला इसके अंदर।
ठीक है? वरना इंटरनेशनली और इस्लामिक शरा के अंदर परमिशन नाम की चीज कोई नहीं है। मैं आपको इस वक्त मल्टीपल आर्टिकल दिखा सकता हूँ और मैंने कई दफा पहले दिखाए हुए हैं, लेकिन आपके साथ आर्टिकल में जाने का मुझे फायदा कोई नहीं लग रहा। ठीक है?
एडम, अभी इन्होंने एक आर्ग्यूमेंट ये दिया था कि उस जमाने में या जो भी टाइम है, लड़कियां जो है मर्द कम होते थे, लड़कियां ज्यादा होती थी।
जी।
आयशा जी आपने यही आर्ग्यूमेंट दिया था ना?
मैंने सुना था ऐसा, इसलिए ऐसा रूल बना था।
अच्छा ठीक है, सुना था आपने, कोई मुश्किल नहीं, सुना होगा आपने। कहते हैं लोग, आपके जो बड़े बड़े उलमा है ये धोखा देने की कोशिश करते हैं, we know that. मुझे बताओ इस आर्ग्यूमेंट के हिसाब से अगर कोई जगह में, कोई प्लेस में, कोई कंट्री में अगर समझिए कि लड़की की तादाद जो है आ, कम है, ठीक है, और मेल की ज्यादा है, नंबर्स, यानी एक मिनट रुकिए मैं आपको बताता हूँ।
क्या तादाद? अच्छा।
अगर दुनिया में कहीं भी मेल ज्यादा है तो क्या एक औरत दो मर्दों से शादी कर सकती है?
समझ गया नंबर्स।
सिंपल सवाल है।
ये देखिए, ये आपके सामने नोटपैड आ गया, मतलब समझिए
अच्छा बाय the way मेरी इस बात को ना ये काट काट के लोगों ने चला देना कि इसने एडम ने ना हिंदुओं को गधा कहा <laughs> तो मैं पहले बता दूं।
लोग नहीं, असल में प्रॉब्लम क्या हो रहा है मालूम है एडम इनके साथ, कि जो भी पूरी कोशिश कर रहा है हमको बदनाम करने की, लेकिन वो कामयाब नहीं हो पा रहा है।
अरे
तो it's okay, we should not care about that, because जो लोग हमको देखते हैं they they are you know समझदार लोग हैं, they are intelligent, they know, so it doesn't matter कि कोई अगर अभी मेरे को ऐसा लगता है कि कोई काट के भी हमारी बात डाल देना, एक रत्ती बराबर का भी फर्क अपने को नहीं पड़ेगा।
hmm.
So we should not care about that. इन्होंने कहा था, इन्होंने ऐसा सुना है कि भाई जहां पे लड़कियां ज्यादा है, ठीक है, लड़कियां ज्यादा थी, मर्द कम थे, इस वजह से मर्द को परमिशन दी गई है कि भाई आप एक से ज्यादा बीवियां रख सकती है। अगर यही
नहीं, बस लड़कियों का परमिशन लेने के बाद फर्स्ट टाइम का बात बोला था।
नहीं नहीं ठीक है, परमिशन लेने के बाद, चलो मैं आपका वो स्टेटमेंट भी ले लेता हूं, हालांकि एडम साहब ने आपको बताया कि परमिशन की कोई कैद नहीं है, लेकिन हम थोड़ी देर के लिए वो भी ले लेते हैं।
ये ऐसा कुरान पे है।
नहीं, कुरान में नहीं है किधर भी, आप पूरा कुरान पढ़ लो आपको किधर भी नहीं मिलेगा। लेकिन जो आपका बेसिक आर्ग्यूमेंट है
ये आपने नया कुरान लिखा था?
एडम साहब, लेकिन इनका जो बेसिक आर्ग्यूमेंट जो इनके उलमा इनको देते हैं उसको मैं तोड़ना चाहता हूं।
हम्म।
वो इस तरीके से आयशा जी कि आप सोच लीजिए कोई एक जगह पे अगर औरत ज्यादा है, फीमेल ज्यादा है, मर्द कम है, इस वजह से अल्लाह ने ये हुक्म दिया कि आप परमिशन लेके, सो कॉल्ड परमिशन, आप so called so called so called permission लेके आप दूसरी तीसरी शादी कर सकती है।
हैं? okay okay so called
आयशा जी आपको मालूम है कि दुनिया में कई ऐसी जगह ऐसी भी है जहां पे औरतें कम है और मर्द ज्यादा है, ठीक है, तो कोई जगह पर औरतें कम है और मर्द ज्यादा है, ठीक है, इसको मैं नंबर से समझाऊंगा। समझ लीजिए फीमेल जो है वो 500 है, ठीक है, और मेल जो है वो 2000 है, ठीक है, शादी करने लायक। इस आर्ग्यूमेंट के हिसाब से जो आपके आलिम साहब या उलमा आपको देते हैं, उस हिसाब से फिर ऐसी जगह पे जहां पे फीमेल्स 500 है और मेल 2000 है, तो क्या होगा, 500 फीमेल्स 500 मेल्स के साथ शादी कर लेगी, ठीक है, 1500 मेल बच जाएंगे जिनको कोई दुल्हन नहीं मिलेगी, ठीक है। तो आपके आर्ग्यूमेंट के हिसाब से फीमेल्स को मल्टीपल मेल्स रखने की परमिशन मिलना चाहिए, मिलना चाहिए या नहीं मिलना चाहिए?
वैसे मिलना चाहिए।
Thank you. तो इसका मतलब यह है कि अल्लाह को यह भी मेंशन करना चाहिए था कि एक फीमेल और मेल के साथ परमिशन, सो कॉल्ड परमिशन, आज शादी कर सकती है। दोनों को था ना ऑप्शन, क्योंकि practically we know there are many places where कई सारी ऐसी जगह है जहां पे फीमेल पॉपुलेशन कम है और मेल पॉपुलेशन ज्यादा।
हाँ।
लेकिन क्या आपके अल्लाह ने ये बताया? अल्लाह ने तो सिर्फ मर्दों का ख्याल रखा, औरतों का
अगर ऐसा होगा तो क्या ये गुनाह होगा?
गुनाह हराम होगा।
<laughs> कम ऑन यार आयशा, इतनी बेबी बात तो ना करो यार।
सोचो आयशा जी, हमने आपको एक रसूल को किस तरीके से लड़कियों का बंदोबस्त किया करके दिया गया वो भी बताया, फिर उसके बाद आपको काफिरों के साथ क्या सुलूक करना है वो भी बताया, फिर आपको शादी के बारे में बताया कि आपने खुद कहा कि आप ये कभी नहीं चाहेंगे कि आपका हस्बैंड जो है चाहे परमिशन ले चाहे परमिशन ना ले, आप ये कभी नहीं चाहेंगी कि मल्टीपल आपके हस्बैंड की वाइफ्स हो, ठीक है। अच्छा, ये चीज हो गई। एक लास्ट पॉइंट दूंगा, उसके बाद I hope आपको समझ में आना चाहिए।
साहिल भाई, आप लास्ट पॉइंट पे जाने से पहले मैं जरा इस पॉइंट को थोड़ा एक्सपैंड करना चाहता हूँ, अगर आपकी परमिशन हो।
कर दो, कर दो प्लीज, बिल्कुल प्लीज।
अच्छा आयशा जी, आप देखें जन्नत में भी आपको हूरा नहीं मिलेगा, मर्दों को हूरे मिल रही हैं, आपको हूरा नहीं मिल रहा।
हाय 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 हाय,
तो जन्नत में तो मर्दों की और औरतों की पॉपुलेशन वाला मसला नहीं है।
क्या सच में हुरा होता है?
तो
नहीं होता है।
इस ये बता रहा हूँ कि है ही नहीं ना, है ही नहीं हूरा नाम की कोई चीज। तो जन्नत में भी आप एक ही मर्द के साथ टिकी हुई हैं, जबकि उसको आपके अलावा बहुत ढेर सारी हूरें भी मिल रही हैं। दो मिले, चार मिले, छह मिले, डिपेंड करता है कि उसने कितने अच्छे काम किए हैं। लेकिन जन्नत में भी उसको हूरें मिल रही हैं, आपके लिए हूरा नहीं बनाया अल्लाह ने। क्यों? खुद सोचे।
चलो इस दुनिया में तो चलो चलो जंग की वजह से मर्द मर गए सपोजिटली, लेकिन आखिरत में हूरा क्यों नहीं है फिर आपके लिए? थिंक अबाउट इट, सोचें इस बारे में। तो मेरी बहन, ये अल्लाह मियाँ जो है ना, वो एक सेक्स एडिक्ट गॉड है, वो मर्द है और उसको सेक्स चाहिए, दैट्स इट. और उसने अपने नबी को भी सेक्स दिया। आप मुझे बताइए, कभी भी आप सेक्स एडिक्ट गॉड को वर्शिप कर सकते हो?
मैं पहले भी ऐसे अ, पहले भी मैंने इतना ज्यादा नहीं थे मतलब आ, मैं मुझे ऐसा लगता था कि कोई एक है जो ये पूरा सब कुछ मेक किया है और उसको सब लोग मानते हैं क्योंकि सब लोग को कोई एक ही एक ही गॉड एक ही गॉड मतलब मेक किया है।
That is absolutely fine Ayesha ji, Ayesha ji. सुनो ना आयशा
अच्छा अच्छा, एक सेकंड, आप ये मानती हैं ना, तो फिर आप मुसलमान नहीं है ना? अगर आप इस्लाम में नहीं है तो फिर we are we are happy.
मैं प्रॉपर कभी नहीं थी।
ओके, अब चले एक और अनेक की बात कर लेते हैं थोड़ी सी।
बट ये सब
खुदा एक हो या अनेक हो, उससे फर्क क्या पड़ता है?
एक कुछ कुछ नहीं बट एक ही तो मतलब कोई एक पावर तो है ना।
ओके, कोई एक पावर है, that is fine, लेकिन एक हो या अनेक
हाँ, that is fine that is fine.
मतलब कोई एक है।
हो से, हाँ बिल्कुल है, लेकिन कोई एक हो या अनेक हो उससे फर्क क्या पड़ता है?
अच्छा एडम, अगर एक भी, आयशा एक मिनट,
होने कैसे होगा?
हम्म
एक मिनट, एडम कोई एक भी मान रहा है तो उससे हमको प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, एक माने, लेकिन वो कुरान वाला अल्लाह नहीं है।
हम्म बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं है। हाँ बिल्कुल नहीं है, लेकिन मेरे एक, एक, एक ये एक बड़ा सिंपल सी चीज है, हर मुसलमान आके ना बार बार यही रट लगाता है, एक एक एक।
एंड खुद के खुद के हिसाब से जो सही है वो सही है और जो गलत है वो गलत है। ऐसे लाइक कॉमन सेंस ह्यूमैनिटी के हिसाब से चलते हैं।
हाँ वही तो मैं वही तो मैं कह रहा हूँ। हाँ एक या अनेक में मसला नहीं आपको फंसना चाहिए। हाँ कोई है जिसने दुनिया में नहीं।
टीचिंग में होना चाहिए।
हाँ टीचिंग क्या है उसकी, ये देखें आप, समझ लगी?
हम्म, हाँ।
और आपको अभी कई सारी टीचिंग्स हमने बताया जो कि ह्यूमैनिटी के आयशा जी बिल्कुल खिलाफ है। Now it's up to you कि आप इसी झंझाल में फंसी रहना चाहती है और you want to come out of it, जैसे कि हम बाहर निकले हैं, आप बाहर निकलना चाहती या झूठी जिंदगी या झूठी खुशी अपने रिलीजन को लेके आप रखना चाहती है। It's up to you, क्योंकि हम अभी ज्यादा बताएंगे तो वो आपके ऊपर से जाएगा। ठीक है आयशा जी?
अच्छा ठीक है। अल्लाह।
आयशा जी के लिए गुलाब भी भेज दो यार।
ठीक है, हमारी इस डिस्कशन को याद रखिए। हम्म
एडम आयशा ने जलेबी नहीं बनाई, बल्कि जो गलत है डंके की चोट पे इन्होंने कहा कि गलत है, और जो सही है वो डंके की चोट पे इन्होंने कहा सही है।
बेशक,
तो we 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 should really you know respect her for that. Ayesha ji के लिए एक हाँ गुलाब जरूर भेजे कि ये इनके दिमाग में अपंग नहीं लगा है।
absolute, बेशक, एब्सोल्युटली।
तो as of now Ayesha ji, आपको सबसे प्राइम फोकस आपका आपका करियर होना चाहिए। ठीक है आयशा जी?
हाँ।
Okay, thank you so very much Ayesha ji for joining. जाते जाते सिर्फ इतना बता दे कि आपको हमारा चैनल कैसे मिला,
वो मेरा गेम ऐसे ही मिल गया था।
मतलब रिकमेंडेशन में आया आपको हमारा channel?
नहीं, मेरा कोई फ्रेंड था, उसने बोला था ऐसा।
Okay, salute to that friend. अगर इनका दोस्त अगर सुन रहा है, सैल्यूट टू you. आपने एक ए, एक इंसान को इंसान बनाने में मदद की है। Thank you so very much इनके जो भी दोस्त ने इनको शेयर किया। और गाइस आप लोग याद रखिए बात, चार हजार लोग जो देख रहे हैं, आयशा, आयशा हमारे चैनल तक पहुंची इनके किसी दोस्त की वजह से, और आज इनको हमने हकीकत बताई और इनके समझ में आया। आप सभी लोगों को ये काम करना चाहिए, शेयर करें दोस्तों के साथ, अपने चाहने वालों के साथ, अपने दोस्तों के साथ। आप जिसकी फिक्र करते हैं कि ये इस झंझाल में, इस बीमारी में मुब्तला है, इनका इलाज होना चाहिए, आप शेयर करें। आज आयशा निकली है, उसी तरीके से आपके कई सारे दोस्त निकल सकते हैं अगर सही वक्त पे उनको हमारा चैनल मिला और उन, वो अगर हमारी बातें सुनते हैं। आपको मैं यकीन दिला सकता हूं कि बहुत सारे मोमिन जब स्टार्टिंग में जुड़ते हैं तो वो गालियां देते हैं हमें, लेकिन जब धीरे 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 वो डिस्कशन सारी सुनते जाते हैं तो वो जो उनका गाली वाला जो चीज़ है वो आहिस्ते आहिस्ते चेंज होते, होते जाता है। फिर उनके जहन खुलते हैं, फिर वो उससे बाहर निकलते हैं। आपको यकीन दिला दूं कि कई सारे लोग हैं जिन्होंने जो ये अभी ज्वाइन नहीं करते हैं डर की वजह से, लेकिन उन्होंने इस्लाम छोड़ दिया है, उनको अकल आ गई है, लेकिन वो ज्वाइन नहीं करते, और उसकी वजह आप बन सकते हो। आपको शेयर करते रहना है और आप लोग कर भी रहे हो। Thank you so very much.